हेलो एवरीवन, सो स्वागत है आप सभी का फैब इंग्लिश पर। मैं हूं भूमिका चौहान और जैसा कि आप सभी जानते हैं हमने lost spring का पार्ट वन जिसके अंदर हमने साहिब आलम की स्टोरी देखी, आज की इस क्लास के अंदर हम उसी चैप्टर का पार्ट टू जिसके अंदर हम मुकेश की कहानी जो है वो देखने वाले हैं। अनीस जंग ने ये चैप्टर लिखा है एंड चैप्टर की डिटेल्स और चैप्टर के बारे में, चैप्टर का थीम, ये सब मैं आपको पार्ट वन में बता चुकी हूँ। And this is part two जिसके अंदर हम मुकेश के बारे में पढ़ने वाले हैं। तो थीम वगैरह जो है वो बिल्कुल सेम ही रहेंगे क्योंकि दोनों ही कहानियों में एक खोए हुए बचपन के बारे में बात की हुई है। खोया हुआ बचपन किसका? उन गरीब बच्चों का जिन्हें प्रॉपर रिसोर्सेज जो हैं वो नहीं मिलते। साहिब की कहानी में हमने देखा कि साहिब जो है वो एक रैग पिकर था। आज जो मुकेश की कहानी है इसके अंदर हम देखेंगे जो मुकेश है वो एक बैंगल मेकर है और वो बैंगल मेकर्स की फैमिली से ही बिलोंग करता है। मतलब उसके दादा परदादा के दादा के दादा, मतलब सब लोग जो हैं वो किससे बिलोंग करते हैं? बैंगल मेकिंग से ही बिलोंग करते हैं। अब उन लोगों की सोच क्या है, वो लोग क्यों इस प्रोफेशन से निकल नहीं पा रहे, उनका इतना ज्यादा एक्सप्लॉयटेशन क्यों हो रहा है, आइए चैप्टर के जरिए जानते हैं। जैसा कि मैंने आपको बोला कि मुकेश की ये कहानी है, तो मुकेश जो है वो एक बैंगल्स बनाने वाली इंडस्ट्री में काम करता है। फिरोजाबाद की ये कहानी है जो हब माना जाता है बैंगल मेकिंग का, ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्री का, राइट। आप फिरोजाबाद अगर जाएंगे तो आप देखेंगे कि वहां हर जगह आपको केवल चूड़ियां ही चूड़ियां, चूड़ियां ही चूड़ियां मिलती हैं। हाँ, चूड़ियां ही बोल रही हूँ, क्या बोल रही हूँ? चूड़ियां, चूड़ियां ही चूड़ियां मिलती है, ठीक है। So I want to drive a car. अब मुकेश अपना बढ़िया लड़का है, छोटा सा ही है, ज्यादा बड़ा नहीं है, और भाई ये गाड़ी चलाना चाहता है। अब अपन सोचते हैं यार गाड़ी चलाना सीखने में कौन सी बड़ी बात है, सीख लेते हैं। लेकिन मुकेश के लिए ये बहुत बड़ी बात है। मुकेश जहां रह रहा है उधर तो और भी ज्यादा बड़ी बात है। तो मुकेश के डिजायर्स के बारे में देखते हैं, मुकेश के ड्रीम्स के बारे में देखते हैं। यार सपनों को लेके ना एक बहुत ही प्यारी बात कही गई है आ, कि अगर हम सोच, मतलब अगर हम सपने ही नहीं दे, मतलब सपने देखना एक्चुअल में इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट क्यों है? मतलब भाई मैं आपको एक बात बताती हूँ कि सपने देखना इंपॉर्टेंट इसलिए है। अब कई लोग बोलते हैं यार बहुत ज्यादा गरीब हैं या पैसे नहीं है कि हमें सपने देखने का कोई हक नहीं है। बेटा तुम्हें ही तो सपने देखने का हक है। अभी जब कुछ नहीं है पास में तब सपने देखो बड़े बड़े, काम करो उन सपनों को पूरा करने के लिए, ताकि जब पैसा आए, जब अपना टाइम आए तो जो सपने देखे थे ना वो पूरे कर सके, जो शौक थे ना वो पूरे कर सके। बिल्कुल हर एक इंसान के शौक होने चाहिए, सपने होने चाहिए, अपनी इच्छाएं होनी चाहिए, ताकि जब अपना टाइम आए तो वो सपने हम जरूर पूरे कर सके। जो जो हमने सोचा, जो जो हमने चाहा, वो सभी चीजें हम पूरी कर सके। मुकेश भी यहाँ पर एक ऐसा ही हमारा प्यारा सा बच्चा है जो क्या देखने वाला है, सपने देखने वाला है।
अब a child labourer in a glass factory in Firozabad. Mukesh actual में कौन है? एक चाइल्ड लेबरर है, कहां पर? फिरोजाबाद फैक्ट्री के अंदर। फिरोजाबाद में ग्लास ब्लोइंग इंडस्ट्री के लिए मैंने आपको बताया पूरा हब माना जाता है। तो बैंगल बनाने वाली जो इंडस्ट्रीज हैं, जो फैक्ट्रीज हैं, उनके अंदर वो एक चाइल्ड लेबर, बाल मजदूर की तरह वहां पर काम करता है। Wishes to become a motor mechanic, desires to learn and drive a car. अब देखो, करता तो वहां पर बैंगल मेकिंग का ही काम है, लेकिन खुद का एक ड्रीम है और अपना खुद का एक ड्रीम होना बहुत ज्यादा जरूरी है। ठीक है, मम्मा पापा क्या चाहते हैं, ताऊ जी ताई जी क्या चाहते हैं, चाचा चाची क्या चाहते हैं, मामा मामी क्या चाहते हैं, बड़ा भाई क्या चाहता है, बड़े भाई ने क्या उखाड़ लिया है, आप कुछ कर नहीं पा रहे हो, चाहे इन सब बातों को सोचने की ना बिल्कुल भी जरूरत नहीं है। क्यों जरूरत नहीं है बेटा? खुद का जो मन कर रहा है ना, खुद जो करना चाहते हो, खुद के जो सपने हैं, किसी और के सपने पे इतना ज्यादा ध्यान मत दो, पहले अपने सपनों पर ध्यान दो। हाँ, माँ बाप के सपने बहुत ज्यादा जरूरी हैं, राइट, उनको हम नहीं इग्नोर कर सकते। लेकिन बहुत सी बार ऐसा होता है कि शायद आपके माँ बाप के वो सपने हो और आप वो चीज बहुत सी बार ना करना चाहते हो, लेकिन आप उन्हें प्रूफ तो करके दिखा सकते हो। वो एट दी एंड क्या चाहते हैं, उनका सपना ये होता है कि मेरा बच्चा जो है वो सक्सेसफुल हो जाए। क्या होता है माँ बाप का सपना? सक्सेसफुल हो जाए, राइट। तो अगर आप उनके तरीके से नहीं तो अपना कोई जुगाड़ निकाल के सक्सेसफुल हो जाओ। लाइफ में यार एक जिंदगी मिली, अगली जिंदगी में कोई कुत्ता बिल्ली सुअर बन गए तो कहाँ से सपने देखेंगे और कहाँ से उन सपनों को पूरा करेंगे? तब तो कोई भी नहीं बोलने वाला कि भाई सपने देख या मत देख। तो इससे पहले कि तुम कुछ और बनो, अगले जन्म में चींटी बन जाओगे, सुअर बन जाओगे, कुत्ता बन जाओगे, क्या करोगे? कर पाओगे तब अपनी इच्छाएं पूरी? कर पाओगे तब अपने डिजायर्स पूरे? नहीं ना। तो यार अभी सपने नहीं देखेंगे तो कब देखेंगे? अभी पूरा नहीं करेंगे तो कब करेंगे? तो करना क्या है? Dream it and make it happen. What? Dream it, yes, and make it happen. Work hard for it. एक बहुत ही महान, एक बहुत बड़े आ, एक बिजनेसमैन है, ठीक है, उन्होंने कहा है, उनके द्वारा लिखा गया ये कोट है कि अगर आपके ड्रीम्स आपको डराते नहीं है ना, तो फिर वो ड्रीम्स नहीं है, ठीक है। अगर आपके सपने आपको डराते नहीं है, बोलते हैं ना कि यार कितने मतलब औकात के अनुसार सपने देखने चाहिए। नहीं भाई, औकात के अनुसार कौन सपने देखता है? सपने तो वो होते हैं जो बिना औकात के देखे जाएं, जो खुली आंखों से देखे जाएं, राइट। चलिए, बहुत हो गई सपनों की बातें, अब बढ़ते हैं आगे। So Mukesh and his family engaged in bangle making bangles. अब मुकेश और मुकेश का पूरा परिवार लगा हुआ है अपने बढ़िया चूड़ियां बनाने में, ठीक है भाई, चूड़ियां ही बोल रही हूँ बार बार, तुम लोग गलत मत समझ लेना, ठीक है। मुकेश और मुकेश का परिवार क्या लगा हुआ है? चूड़ियां बनाने में लगा हुआ है, बैंगल्स, बैंगल्स बनाने में लगा हुआ है। His family unaware that child labour is illegal. और उसकी जो फैमिली है वो ये भी नहीं जानती, मतलब फिरोजाबाद में आप लोगों को पता है ज्यादातर लोग ये नहीं जानते कि बैंगल मेकिंग जो है, अगर उन फैक्ट्रीज में बच्चों को काम करवाते हैं तो वो इलीगल है, वो गैर कानूनी है। यस, चाइल्ड लेबर तो वैसे भी गैर कानूनी है, बाल मजदूरी करवा ही नहीं सकते हो आप, बट इन केस अगर आप करवा रहे हो तो वहां उन बंदों को पता ही नहीं है कि हम इलीगल काम कर रहे हैं, क्योंकि एक्सप्लॉइटेड है बहुत ज्यादा, ठीक है, कोई एजुकेशन नहीं है। ये जो पुलिस वगैरह वाले हैं ये लोग इन्हें आगे नहीं बढ़ने दे रहे। अब अनीस जंग ने इसी बच्चे की कहानी हमें आगे बताई। यहाँ देख सकते हो यार बच्चों की हालत देखो, ये बैंगल मेकिंग का काम जो है वो कर रहे हैं। जिन फैक्ट्रीज में बैठकर ये काम करते हैं वहां डस्ट बहुत ज्यादा उड़ती है, ठीक है, और उसकी वजह से इन लोगों की जो आंखों की रोशनी है वो भी कहीं ना कहीं खत्म हो जाती है। सो हाई टेम्परेचर्स, जिन भी फैक्ट्रीज के अंदर ये काम करते हैं वहां का टेम्परेचर बहुत ज्यादा हाई होता है, ठीक है, बहुत भयंकर गर्मी में काम करते हैं। हमें दो मिनट गर्मी में बाहर जाना पड़ जाए, हाय हाय हमारा ऐसे लग जाता है कि स्ट्रॉ लगा के किसी ने चूस लिया हो हम लोगों को, है ना, दो मिनट रह नहीं सकते, अरे मम्मी मर गए, एसी चलाओ एसी चलाओ, हालत खराब हो जाती है हमारी। ये जो बेचारे छोटे छोटे बच्चे हैं ये क्या कर रहे हैं, ये वहां पर उन इंडस्ट्रीज में काम कर रहे हैं and at a very small age. Dingy cell, dingy cell मतलब अंधेरे वाले, अंधेरे से भरे हुए सेल, विदाउट एयर, ना तो प्रॉपर एयर है वहां पर और ना ही प्रॉपर लाइट है, मतलब ऑक्सीजन भी जो है वो प्रॉपर नहीं है, प्लस लाइट भी प्रॉपर नहीं है, तो उनकी आंखें जो हैं वो कैसे हो गई हैं, आ, उनकी आंखें अगर हम बोलें तो वो उसी लाइट के अकॉर्डिंग सेट हो गई हैं, ठीक है, तो वो बाहर की लाइट के अकॉर्डिंग उनकी आंखें एडजस्ट नहीं हो पाती और इसी वजह से वो बहुत छोटी उम्र में ही अपनी आईसाइट जो है वो खो देते हैं। पुअरली वेंटिलेटेड, वेंटिलेटेड मतलब कि हवादार, कि हवा आने का, क्रॉस होने का कोई भी जरिया वहां पर नहीं है, इतनी बुरी कंडीशंस में वो बच्चे काम कर रहे हैं। Children often lose the brightness of their eyes, और अक्सर बच्चे जो अपनी आंखों की चमक है, जो रोशनी है, वो कुआ कर देते हैं। आज मैं बार बार कुआ कुआ क्यों बोल रही हूँ, तुम्हें कुआ करना है, वो कुआ कर देते हैं। क्या बंगाली आत्मा आ गई है क्या भाई अंदर? रोशोगुल्ला मुकेश की कहानी सुनेंगे, चूड़ियां बनाई। हाय हाय, चलो आगे बढ़ जाते हैं। Children often lose the brightness of their eyes, बच्चे जो है अक्सर क्या कर देते हैं, अपनी आंखों की रोशनी, रोशनी खो देते हैं। गॉड क्या है, मैंने तो कुछ दबा भी नहीं रखा अंदर। चलो ट्राई प्लीज मैनेज, हाँ ओके आगे। So stinking lanes choked with garbage. अब अनीस जंग जो है वो मुकेश से मिलती हैं, ठीक है, और मुकेश के बारे में जब उन्हें पता चलता है तो कहीं ना कहीं उससे वो बातचीत करती है और पता चलता है उन्हें कि मुकेश जो है वो क्या करना चाहता है। भाई मुकेश ना गाड़ी चलाना चाहता है, अपना बढ़िया मोटर मैकेनिक बनना चाहता है एक तरीके से।
तो मुकेश क्या बोलता है, मुकेश बोलता है उसको कि चलो मैं आपको ना अपने घर लेकर चलता हूँ, ठीक है। मुकेश काफी एक्साइटेड होता है अनीस जंग को अपने घर ले जाने के लिए। वो कहता है कि हमारा घर का ना काम चल रहा है, अभी आधा बना हुआ है आधा बना नहीं है, हम रेनोवेशन करवा रहे हैं घर के अंदर, ठीक है। So stinking lanes choked with garbage, stinking मतलब बदबूदार, लेन्स मतलब गलियां, चोक्ड भरी हुई हैं, विद गार्बेज कूड़े से, इस तरीके की गलियां जो गार्बेज से, कूड़े से पूरे तरीके से भरी हुई हैं। Houses with crumbling walls, crumbling मतलब टूटी फूटी दीवारें हैं, कच्ची दीवारें हैं, दरार आई हुई हैं उन दीवारों में। वॉबली डोर्स, अगर दरवाजे भी देखोगे तो वो भी ऐसे ही है, टीन के दरवाजे लगाए हुए हैं जो हिल रहे हैं। एंड विदाउट विंडोज, और खिड़कियां नहीं है उन घरों में। Both humans and animals live together in these houses, और दोनों आदमी हो जानवर हो सब एक साथ एक ही घर में रह रहे हैं, ठीक है। तो ये सारा जो एक नजारा है वो कब का है, जब मुकेश जो है वो अनीस जंग को अपने घर ले जा रहा होता है, राइट right, आगे बढ़ते हैं अब मुकेश के घर के बारे में कि एक्चुअल में मुकेश का घर कैसा दिखता था। So let's see. Mukesh house, a half built shack thatched with dead grass and a wobbly iron door. अब यहां पर जो मैं ये चैप्टर्स में आपको पॉइंट्स लिखवा रही हूँ, these are all the important points of the chapter जिनको आपको अच्छे से ध्यान में रखना है, क्योंकि ये डिटेल्स हैं उन पॉइंट्स की जिन पे बेस्ड क्वेश्चंस आपको पूछे जा सकते हैं, ठीक है। सो मुकेश का जो घर था वो कैसा था? Half built shack thatched with dead grass. Mukesh का घर था वो कैसा था? हाफ बिल्ट शैक, शैक मतलब झोपड़ी, कैसी झोपड़ी? आधी बनी हुई झोपड़ी, थैच्ड विद डेड ग्रास। जो छत थी ना वो किसकी बनी हुई थी? भूसे की, ठीक है। किसकी बनी हुई थी? डेड ग्रास मतलब भूसा, थैच्ड विद ग्रास मतलब वो जो खपरेल थी या जो छत थी जो झोपड़ी की वो किससे बनी हुई थी? ग्रास से बनी हुई थी। And a wobbly iron door, और एक हिलता डुलता ऐसे ही लोहे का दरवाजा। Firewood stove, aluminium utensils are used. अब उसके घर के अंदर क्या था? उसके घर के अंदर जब हमारी अनीस जंग जाती है तो वो देखती हैं कि एक तो लकड़ियों से जो हम चूल्हा जलाते हैं उस पर ये खाना बनाते हैं, प्लस एल्यूमिनियम के बर्तन ये यूज करते हैं। दैट शोज कि आ, काफी सस्ते आते हैं एल्यूमिनियम के बर्तन, तो ये दिखाते हैं कि भाई आ, और उसके ऊपर चूल्हे की आंच के ऊपर वो प्रॉपरली वर्क भी करते हैं, तो ठीक है। और वहां पर सब्जियां वब्जियां कुछ कटी हुई रखी होती है, पालक वालक कुछ कटी हुई रखी होती है, और उस चूल्हे पर ऑलरेडी खाना पक रहा होता है। Mukesh, his father, his grandmother, his elder brother and wife of his elder brother live in the house. अब सी एक घर के अंदर जो एक छोटी सी झोपड़ी है जो आधी तो टूटी हुई है, बनी हुई भी आधी है भाई, उसके अंदर कितने लोग रहते हैं? Mukesh, his father, his grandmother, his elder brother and wife of his elder brother live in the house. अब मुकेश, उसके पिताजी, उसके ग्रैंडमदर, उसकी दादी माँ, उसका बड़ा भाई और उसके बड़े भाई की बीवी, ठीक है, और वो खुद, इतने बंदे एक घर के अंदर वहां पर सेटल हुए हुए हैं, ठीक है। अब इन सब की टेक केयर करने के लिए कौन है? मुकेश के बड़े भाई की बीवी, उसका सारा काम है, वो सारे घर के मर्दों की औरतों की सबका देखभाल वही करती है।
अब उसके बारे में भी बता देते हैं वो कैसी दिखती है, है कौन। तो वो एक तरीके से क्या हो गई, मुकेश की भाभी हो गई। अब अ फ्राइल यंग वुमेन कुकिंग, यार ये क्या है, मैं बार बार ऐसे क्यों पढ़ाने लग जाती हूँ, सॉरी गाइस इग्नोर। अरे a frail young woman cooking evening meal for the whole family. अब एक बिल्कुल फ्रेल मतलब बिल्कुल पतली दुबली सी लड़की cooking evening, cooking evening meal for the whole family, क्या कर रही है, पूरे परिवार के लिए क्या कर रही है, खाना बना रही है शाम का, ठीक है, अकेली बंदी और पतली दुबली सी है बिल्कुल। Her eyes filled with smoke, commands respect as a bahu, in charge of the household, observes the custom of covering. क्या प्रॉब्लम क्या है इनके साथ, कभी ये उंगली जा रही है, कभी ये जा, ये ये काम नहीं कर रही, क्या कुछ करना पड़ेगा। चलो okay Bhumika. Her eyes filled with smoke, अब वो क्योंकि चूल्हे पर खाना बना रही है तो चूल्हे पर खाना बनाने से जो धुआं है वो उसकी आंखों में बार बार जा रहा है। कमांड्स रिस्पेक्ट एज अ बहू, अब घर में उसको कैसा ओहदा दिया जा रहा है, एक बहू का, मतलब बहू के तौर पर उसकी काफी इज्जत है घर में, ठीक है। In charge of the household, in charge of the household, घर के सारे काम काज का जो जिम्मा है वो बहू पर ही है। Observe the custom of covering her face with a veil in front of male elders, और उनके घर के अंदर ये रीति रिवाज है कि अगर घर का कोई बड़ा, जैसे कि ससुर जेठ वेठ आ गया तो क्या करना है, उसके आगे भाई पर्दा करना है, घूंघट करना है, ठीक है। तो इस तरीके से वो लोग रहते हैं। और ये चीज हमें ये शो करती है कि ये लोग अभी भी पुराने ट्रेडिशंस को, पुराने कल्चर को कितना ज्यादा फॉलो करते हैं। ओके, चलिए अब उसके बाद बारी आती है मुकेश के पप्पा जी की, कि पापा जी का क्या कहना है। पापा जी ने आखिरकार अब तक कोई घर क्यों नहीं बनाया, पापा जी ने क्यों अपने बच्चों को पढ़ाया नहीं, what was the reason behind that, why the father was unable to educate, uh, their son and actually वो अब तक क्यों अपना एक घर भी नहीं बना पाए, ठीक है। So poor bangle maker worked as a tailor then a bangle maker. अब मुकेश के पापा क्या है, एक गरीब बैंगल मेकर ही है, उन्होंने टेलर की तरह भी काफी काम किया है, ठीक है, काफी दिनों तक, और फिर उसके बाद बैंगल मेकिंग के काम में वो आ गए। Failed to renovate his house, अब ना ही तो अपना कोई एक घर बनवा पाए। Could not give education to his two sons, ना ही अपने दोनों बच्चों को एजुकेशन दे पाए। Only taught them the art of bangle making, केवल क्या कर पाए, केवल अपने दोनों बच्चों को जो उन्हें खुद आता था बैंगल मेकिंग का काम वो ही सिखा पाए, उसके अलावा कुछ नहीं। इससे अच्छा तो टेलर का काम सिखा देते, ठीक है। बैंगल मेकिंग में जितने हजार्डस सिचुएशंस के अंदर काम करना पड़ता है, एटलीस्ट बीइंग अ टेलर आपको वैसी सिचुएशंस में काम नहीं करना पड़ता, राइट, और आईसाइट आपकी लूज नहीं करनी पड़ती है। तो मेरे मुकेश के फादर ने सोचा मुझे बैंगल मेकिंग का काम आता है तो मैं यही सिखा देता हूँ, ठीक है। तो आगे देखते हैं मुकेश के पिताजी भी। तो कहने का मतलब ये है कि देखो आ, घर के जो लोग हैं ना, एक्चुअल में इनकी जो कंडीशन है, घर के जो लोग हैं, मतलब इन लोगों की जो सैलरी होती है ना बेटा, इतनी कम है, इतनी कम है, इतनी कम है कि इन लोगों को दो वक्त की रोटी भी नसीब नहीं होती है कंप्लीटली पेट भर के। बाप काम कर रहा है, भाई काम कर रहा है, मुकेश खुद काम कर रहा है, दादी माँ काम कर रही है, सब काम कर रहे हैं, लेकिन फिर भी दो वक्त की रोटी नहीं है। तो सोचो इनको जो इनकी दिहाड़ी मिलती होगी पर डे पे, जो इन्हें पैसा मिलता होगा वो कितना कम होता होगा। और ये सब सोची समझी साजिश होती है पॉलिटिशियंस की, ब्यूरोक्रेट्स की, आ, पुलिस की, मिडलमैन की, सब की। ये लोग इन लोगों को ऊपर नहीं उठने देना चाहते। और ऐसा क्यों? वो लोग ये सोचते हैं कि अगर ये वाला लेबर क्लास जो है वो थोड़ी सी तरक्की कर गया तो आखिरकार काम कौन करेगा, और उन लोगों को तो अपने फायदे से मतलब है। और समय के साथ साथ उन लोगों ने अपने दाम तो बढ़ा दिए, लेकिन इन लोगों की सैलरीज नहीं बढ़ाई हैं, और इसीलिए ये लोग इनके एक विशियस सर्कल में, इन क्लचेस में बंधे हुए हैं कहीं ना कहीं, राइट? यस, सो आगे बढ़ते हैं, डस्ट ऑफ ग्लास बैंगल्स। अब ग्लास बैंगल्स बनाने के लिए जिन कंडीशंस में ये लोग रहते हैं सारा सारा दिन, उनकी वजह से इनके साथ क्या होता है? अब देखो बैंगल मेकिंग में ना काफी ज्यादा डस्ट उड़ती है, ठीक है, पॉलिश वगैरह करने में उसको, तो उस डस्ट की वजह से इनकी आंखों की रोशनी चली जाती है। अब Mukesh grandmother's philosophy of life, Mukesh की जो ग्रैंड मदर है उनकी जिंदगी की फिलोसफी क्या है? तो उनकी जिंदगी की फिलोसफी ये है कि भाई यार ये हमारे तो कर्म में ही ये है, हमने तो इसी वंशावली में जन्म लिया है, हमारे दादा भी यही करते आ रहे थे, हमारे परदादा भी यही करते आ रहे थे, तो हमको भी यही करना है। उनकी उन, उनका मतलब वो ये सोचते हैं हमारे कर्म ऐसे, ये हमारा कर्म है, अगर हमारे दादा परदादा ये करते आ रहे थे तो भाई साहब हमें भी यही करना है। Believes in the theory of karma और डेस्टिनी। किस चीज में बिलीव करते हैं? कर्मा, डेस्टिनी, किस्मत, इन सब चीजों में बिलीव करते हैं। Her husband has become blind with the dust of glass bangles. और इनके जो पति देव थे, मतलब ग्रैंड मदर, मतलब दादाजी जो थे, वो भी बहुत ही आ, कम उम्र में आंखों की रोशनी खो चुके थे, ठीक है। So his blindness the result of his karma और डेस्टिनी। अब वो क्या कहती हैं कि भाई इसके दादाजी की भी जो आंखें चली गई वो क्या था, उसके कर्म में लिखा था, उसकी किस्मत में था। Believes that the art of bangle making is a God given lineage. और ये मानती हैं कि बैंगल मेकिंग की जो कला है ये क्या है, ये भगवान की दी हुई हमें एक विरासत है, हमारी वंशावली है एक तरीके से।
ठीक है कि हमें इस वंशावली में, इस लीनेज में हमें दिया गया है, इस वंशावली में हमें आ, हमें पैदा किया गया है, भगवान के द्वारा हमें ये वंश दिया गया है, तो हम अब यही करेंगे, हम कुछ और कर ही नहीं सकते। तो this is kind of an excuse. क्या है ये? ये एक तरीके का एक्सक्यूज है और कुछ नहीं। ओके, आगे बढ़ जाते हैं। Weld pieces of glass. तो birth in the caste of bangle makers, their karma. अब उनका मानना यही है कि अनीस जंग ये सब रियलाइज कर रही है, ये सब वहां पर बातें कर रही है, तब उन्हें पता चल रहा है। जैसे ग्रैंड मदर से बातें की तो उन्होंने बताया, ठीक है, कि ये तो हमारा कर्म है, हमारी डेस्टिनी है। आ, मतलब उन्होंने एक लाइन भी ये बोली थी कि पूरी जिंदगी में अब तक दो वक्त भरपेट खाना नहीं खाया है। Can you imagine the circumstances and the situation, the plight of these bangle makers in Firozabad? Can you imagine that they are working day and night and still they do not have food in their whole entire life? They didn't have full, like, two times meal. So that's like, um, I must say ki that's really sad, right? Poverty stricken, गरीबी से पीड़ित हैं। Children join their elders profession bangle making. बच्चे भी क्या करते हैं, अपने बड़ों का ही प्रोफेशन बैंगल मेकिंग उसी में लगा दिए जाते हैं और बहुत छोटी उम्र से लगा दिए जाते हैं। Weld pieces of glass into bangles, और जो ग्लास के पीसेस होते हैं उन्हें बैंगल्स में वो लोग बनाते हैं वहां पर। Their eyes more adjusted to the dark than to the light, और उनकी आंखें जो हैं वो क्या हो गई हैं, लाइट की जगह डार्क में रहने के ज्यादा एडजस्ट हो गई हैं। So outside they often lose their eyesight before they become adults. और अक्सर, ऑफन मतलब अक्सर, क्या होता है, अक्सर वो अपनी आईसाइट जो है खो देते हैं अडल्ट बनने से पहले। मतलब इससे पहले कि वो बड़े ही नहीं होते, जवान ही नहीं होते, तब तक तो आंखों की रोशनी चली जाती है। एंड can you imagine कि अगर वो जब जवान हो रहे हैं, जब उनमें एनर्जी है, जब वो काम कर सकते हैं, सपने देख सकते हैं, अपना फ्यूचर बना सकते हैं, at that time they are blind. So imagine the plight of these childrens working in these bangle making industries, right? Yes. अब what is this? ये हटा देना बेटा यहां से, ग्रेट स्प्रिंग अपवर्ड, ठीक है। नाउ सविता, यंग गर्ल, अब एक सविता नाम की लड़की है, ठीक है, जवान सी बेटी है वो, छोटी सी बच्ची है, और वो बैठी हुई है एक बूढ़ी औरत के सामने and solders pieces of glass, और क्या कर रही है, ग्लास के पीसेस को बना रही है, ठीक है, मतलब बैंगल्स में कन्वर्ट कर रही है। Makes bangles but unaware of the sanctity of bangles. बना तो रही है बैंगल्स, लेकिन उनकी पवित्रता, उनको हमारे कल्चर में कितना ज्यादा शुभ माना जाता है, उस चीज के बारे में उसे कोई आइडिया नहीं है।
Unaware that bangles symbolize Indian women सुहाग, और वो ये भी नहीं जानती होगी, वो इतनी छोटी है कि ये जो बैंगल्स हैं ये हमारे कल्चर के अंदर एक भारतीय महिला का सुहाग दर्शाते हैं। Will realize when she becomes a bride like other women wear bangles, but और वो ये कह रही है कि उसको ये रियलाइज होगा, लेकिन कब होगा? जब उसकी शादी होगी, जब उसके हाथों में मेहंदी लगेगी, वो चूड़ियां पहनेगी और एक दुल्हन बनेगी, तब कहीं ना कहीं उसे ये चीज जो है वो रियलाइज होगी। But lose eyesight, lead a poor life, become old with bangles on wrists. लेकिन धीरे धीरे क्या होगा, चूड़ियां पहनेगी, शादी हो जाएगी, बैंगल मेकिंग के ही काम में रहेगी और धीरे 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 करके कहीं ना कहीं, और बोला ये गया है कि वहां पे उसके साथ जो वो बूढ़ी महिला बैठी हुई थी उसने भी बैंगल्स पहने हुए हैं, ठीक है, वो जो बूढ़ी औरत है उसने बैंगल्स पहने हुए हैं, but lose eyesight, led a poor life, लेकिन उसकी भी आंखों की रोशनी जा चुकी है, एक गरीब जिंदगी वो जी रही है। Become old with bangles on wrists, और कहीं ना कहीं बूढ़ी भी वो हो गई है अपने हाथों में इन चूड़ियों को पहने पहने। कहने का मतलब ये है कि छोटी है तब से काम कर रही है, शायद वो बूढ़ी औरत भी छोटी होगी तब से ही काम कर रही होगी, ठीक है। इसको इनकी सैंक्टिटी के बारे में कब पता चलेगा? जब ये शादी हो जाएगी। शादी होने के बाद भी ज्यादा से ज्यादा क्या होगा, शादी होने के बाद भी इसी तरीके से काम करती रहेगी। एक समय आएगा जब अपनी आंखों की रोशनी खो देगी और हाथों में ये चूड़ियां ऐसे ही बरकरार रहेंगी। और वो जो विमेन, वो जो बूढ़ी औरत बैठी हुई है साइड में, उसके साथ भी तो यही हुआ, उसने भी चूड़ियां पहनी हुई हैं पर कहीं ना कहीं उसकी आंखों की रोशनी जो है वो खत्म हो चुकी है, जो चमक है आंखों की वो खत्म हो चुकी है, right. So no progress, no development, mind numbing toil has killed bangle makers initiative. अब nothing has changed in Firozabad. कि ये इतनी तरक्की कर रहा है हमारा देश, सब कुछ इतना अच्छा चल रहा है, लेकिन फिरोजाबाद में कुछ भी चेंज नहीं हुआ है। And what is the reason behind that? तो अगर देखा जाए तो फिरोजाबाद के लोगों में हिम्मत नहीं है। जो ये बैंगल मेकिंग का काम कर रहे हैं लोग, बोला जा रहा है कि इन लोगों में हिम्मत नहीं है। देखो, नो प्रोग्रेस, कोई प्रोग्रेस नहीं हुआ है, कोई डेवलपमेंट नहीं हुआ है, वैसे ही घरों में रह रहे हैं। माइंड नंबिंग टॉयल, दिमाग को सुन्न कर देने वाला हार्डवर्क ये लोग करते हैं। Has killed bangle makers initiative, कि यार ये लोग दिन रात इतना काम कर रहे हैं, इतना काम कर रहे हैं कि साला ये सोचने की भी उसमें नहीं बचे हैं कि हम किसी और चीज की तरफ जाएं भी, ठीक है। इनके डेली लाइफ स्ट्रगल्स ही इतने ज्यादा है कि ये कुछ और सोच ही नहीं पाते, इनका दिमाग सुन्न हो चुका है। Lost the ability to dream, तो ये कहीं ना कहीं सपने देखने की एबिलिटी को ही खो चुके हैं, कोई आसपास है ही नहीं। मेन रीजन ये था कि इन लोगों के बीच में कोई लीडर नहीं था। अनीस जंग ने जब ये सारी बातें सुनी, देखी, तो उन्हें ये रियलाइज हुआ कि यार इन लोगों के बीच में ना लीडर नहीं है, कोई कोई नेता नहीं है, कोई एक ऐसा बंदा नहीं है जो इन्हें सपोर्ट कर सके।
अब वो कहते हैं author suggestion to form cooperative society risky. अब ऑथर का जो सजेशन था कि यार तुम लोग अपना एक संगठन क्यों नहीं बनाते हो, ठीक है, तुम लोग लड़ते क्यों नहीं हो अपने हक के लिए, ठीक है, तो वो लोग बोलते हैं कि यार वो चीज बहुत ज्यादा रिस्की है, ठीक है। वहां पर कुछ ग्रुप होता है जवान बच्चों का, उनसे वो बोलती है कि यार तुम लोग, तुम्हारे बीच में ये कमी है, तुम लोगों के बीच में तुम एक नहीं हो सब, ठीक है, तुम्हें कोऑपरेटिव सोसाइटी बनानी चाहिए। तो वो बच्चे, जवान बच्चे बोलते हैं कि यार हम नहीं कर सकते ये काम। क्यों? क्योंकि पुलिस वाले, बिचौलिए, ये फैक्ट्री वुक्ट्री वाले, बिजनेसमैन हो गए, पॉलिटिशियंस हो गए, बोले ये सब मिली जुली सरकार है, हम क्या करेंगे, हम कोई कदम उठाएंगे या हम कुछ ऐसा वैसा करेंगे, ये लोग हमें ही घसीटते हुए ले जाएंगे जेल तक। Risk of being hauled up by the police, की पुलिस जो है हमें क्या करेगी, घसीटते हुए ले जाएगी, beaten and drag to jail, मारेगी कूटेगी, हमें जेल में पटक देगी। हमारे पास पैसा नहीं है, हमारे पास कुछ भी नहीं है, हम क्या कर लेगा, गरीब आदमी को पीस देते हैं भाई ये लोग। Dearth of leader, trap of middleman hampers growth. अब डर्थ ऑफ लीडर, डर्थ मतलब होता है कमी, किसकी, एक लीडर की कमी है। ट्रैप ऑफ मिडलमैन, अब ये जो बिचौलिए हैं इन लोगों ने इन्हें ना एक जाल में बांध रखा है। इन लोगों के पास दो समय का पूरा खाना नहीं है, तो इनकी जरूरतें पूरी नहीं होती, तो ये लोग लोन लेते हैं। अब वो लोग इन्हें लोन देते रहते हैं और वो इतने हाई इंटरेस्ट पे होते हैं कि इनकी पूरी जिंदगी और इनकी आगे की कई पुश्तें उस लोन को उतारने में ही लग जाती है। हैम्पर्स ग्रोथ, और यही एक रीजन है कि उनकी ग्रोथ जो है वो नहीं हो पा रही है, उसमें कमी आ रही है। हैम्पर मतलब उसमें रुकावट आ रही है। Caught in a vicious circle from poverty to apathy to greed to injustice. और कहीं ना कहीं कि वो फंसे हुए हैं इस एक विशियस सर्कल में, इस एक आ, मतलब एक ऐसा सर्कल, एक ऐसा आ, चक्र हम बोल सकते हैं, एक ऐसा आ, जाल हम बोल सकते हैं जिसमें से इनका निकलना बहुत ज्यादा मुश्किल है, ठीक है, बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। गरीबी, ठीक है, क्रूरता, लालच, अन्याय, इन सब के जाल में कहीं ना कहीं वो बोलते हैं कि हम फंस चुके हैं, right. So sufferings of children, बच्चों की क्या है, मतलब बच्चे आखिरकार कैसे सफर कर रहे हैं। Suffer because born in a poor family, सबसे पहली बात एक गरीब परिवार में जन्म ले लिया तो ये सफरिंग तो है ही। Burdened by the stigma of caste, अब स्टिग्मा हो जाता है, एक कलंक हो जाता है कि यार एक तो ये कि भाई हमने इस कास्ट में जन्म लिया है तो हमें तो बोलते हैं कि ड्राइवर का बेटा ड्राइवर बनेगा, डॉक्टर का बेटा डॉक्टर बनेगा, बैंगल मेकर का बेटा बैंगल मेकर बनेगा। ये पता नहीं कौन सी प्रथा चलाई हुई है कि इसका बेटा यही बनेगा। अरे भाई क्यों बनेगा, नहीं बनना मुझे। पर वही बात है कि भाई नहीं, मेरे को बैंगल मेकिंग आती है, अपने बच्चे को भी बैंगल मेकिंग का काम सिखा दिया, अब यही करेगा वो आगे, वो अंधा हो जाएगा कुछ दिनों बाद। सपने देखने ही नहीं देते, खुद तो साला देखे नहीं कभी, आगे बच्चों को देखने भी नहीं देते।
Suffer because exploited by middleman, बिचौलिए जो है उन्होंने उनकी वजह से काफी ज्यादा सफर करते हैं। The policeman, the bureaucrats and the politicians, सबकी वजह से, इन सब लोगों की वजह से वो लोग सफर करते हैं। ये सब आपस में मिले हुए हैं, पैसा खा रहे हैं और इन लोगों का शोषण कर रहे हैं। And this is the reason कि ये जो बच्चे हैं इन लोगों के बीच में पिस रहे हैं। अब lack of initiative and courage, main चीज इनके बीच में यही अनीस जंग को रियलाइज हुई कि इन लोगों के अंदर कमी है कोई कदम उठाने की, कदम नहीं उठा पाते हैं और कहीं ना कहीं करेज नहीं है। लेकिन मुकेश इनके बीच में एक ऐसा बंदा था जो सपने देख रहा था। एंड which is, अब सोचो यार, ऐसी कंडीशंस में, ऐसे गंदे जाल में फंसा हुआ बच्चा अगर सपने देख सकता है तो तुम्हें कौन रोक रहा है सपने देखने से? तुम तो एजुकेशन प्राप्त कर पा रहे हो, तुम्हें तो सारी फैसिलिटीज मिल रही हैं। अगर तुम्हें दो वक्त का खाना मिल रहा है, सर पर छत है, और अगर पढ़ पा रहे हो तो समझो कि तुम्हारे पास सब कुछ है, ठीक है ना? क्योंकि आप देख सकते हो बच्चे कैसे कैसे सर्कमस्टांसेस में जो सपने भी नहीं देख सकते, और तुम तो देख सकते हो, तुम तो उन्हें पूरा कर सकते हो। तो वो क्या है जो तुम लोगों को रोक रहा है? एक बार जरूर इस बारे में सोचना। Burdened with poverty and children lack courage, dare not dream. तो पोवर्टी में दबे हुए हैं, करेज नहीं है, डेयरिंग नहीं है कि ड्रीम कर सके, सपने देख सके। Mukesh an exception desires to be a motor mechanic. Mukesh जो है वो एक एक्सेप्शन है और कहीं ना कहीं उसके अंदर ये डिजायर है, एक इच्छा है कि वो एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता है। अब जो गराज है वो उसका घर से काफी ज्यादा दूर है, तो वो बोलता है कोई बात नहीं, मैं वहां तक चला जाऊंगा, ठीक है, मैं साइकिल से चला जाऊंगा या मैं पैदल चला जाऊंगा, मैं कैसे भी चला जाऊंगा, पर मैं वहां जाकर काम जरूर सीखूंगा। ये होती है डिटर्मिनेशन कि मुझे जो चीज सीखनी है, मुझे जो करना है, मैं उसको कैसे भी करूं, मैं जरूर करूंगा। Doesn't dream of flying an aeroplane. अब अनीस जंग के अंदर तो एक कीड़ा है, जैसे वो साहिब आलम से पूछती है कि स्कूल क्यों नहीं जाते, वैसे ही अनीस जंग से भी पूछती है कि तू जाएगा कैसे इतना दूर, तो वो बताता है भाई मैं चला जाऊंगा, कोई बात नहीं, मैं सीखने जाऊंगा वहां तक, चाहे कितने भी किलोमीटर्स है, मुझे सीखना है, मुझे बनना है। फिर वो उससे पूछती है कि ऊपर एरोप्लेन गुजर रहा होता है, तो उससे पूछती है कि क्या तुम एरोप्लेन भी उड़ाना चाहते हो? अरे भाई, एक तो बेचारे बच्चे ने हिम्मत करी है, तो वो मुकेश एकदम से सैड हो जाता है ऐसे, because उसको पता नहीं था एरोप्लेन्स के बारे में, क्योंकि फिरोजाबाद के ऊपर से बहुत कम एरोप्लेन्स गुजरते थे, ठीक है। तो वो मतलब ऐसे अजीब सा हो जाता है, काफी एम्बैरेस फील करता है, क्योंकि उसे इस चीज का पता नहीं था, वो केवल एक मोटर मैकेनिक बनना चाहता है। तो एक बहुत अच्छी चीज यहाँ से निकल कर आई कि वो एटलीस्ट ड्रीम तो कर रहा था, ठीक है। सो, uh, यहाँ पर हमारा ये चैप्टर हो जाता है खत्म। मैंने आपको साहिब आलम की कहानी भी बता दी, मैंने आपको मुकेश की कहानी भी बता दी, मैंने आपको थीम बता दिया पूरे चैप्टर का। So I wish and I hope कि आपको चैप्टर समझ में आया होगा। एक बार एनसीईआरटी से रीडिंग जरूर कीजिएगा, प्लस कमेंट सेक्शन में कोई भी डाउट है, एनसीईआरटी जब आप रीड कर रहे हैं, कोई भी सेक्शन में कहीं भी कुछ भी डाउट आता है, खुले दिल से आराम से पूछो, कोई प्रॉब्लम नहीं है। प्लस एनसीईआरटी की रीडिंग बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब चैप्टर पढ़ोगे अपने आप समझ में आ जाएगा सब कुछ। ओके, सो, uh, कमेंट सेक्शन में ये भी बताना कि वीडियो कैसा लगा। And bye bye guys, take care and all the best.